खंडवा में महा नौमी के मौके पर मंदिरों में भक्तों कताता लगा हुआ है माता के पंडालों में बड़ी संख्या में भक्त पहुँच रही है वहीं शहर के माता चौप पर कोलकापा के कलाकारों ने 28 स्कीट की शांदार प्रतीमा बनाए जवलपूर से बड़ी खबर आपको बता रहे हैं जहां बीजेपी विधायकों की नाराजगी पर प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा का बड़ा बयान सामने आ है वीडी शर्मा ने कहा है कि घर में चार सदस्से हैं आपस में बात चीत करते हैं साथी नोंने कहा कि बीजेपी ऐसा दल है जहां पद्वती पर आधारित काम किया जाता है और पार्टी में अनुशासन बरकरा है तो चार सदस्स से कभी तो आपस में बात भी करते हैं इस पहले सागर जिले के देवरी से बीजेपी के विधायक ब्रज बिहारी पटेरिया ने सुभा चार बज़े स्तीपा वापस ले लिया बदादे की विधायक ने कल शाम को स्तीपा दिया था केसली थाने में एफपाई यार दर्ज ना होने के चलते विधायक ने विधान सभा की पदस्ता से स्तीपा दिया था वहीं अब विधायक का कहना है कि आकरोश में लिया गय कदम दुरभागेपूर था अब इस तीफे का कोई विशे नहीं है, संगठन और सरकार मेरे साथ है, मुस्मीन क्यादेश का पालन करना। इन दौर में क्याबरेट मंतरी के लाश विजे वर्गे ने UPKCM योगी अधितनात के बटोगे तो कटोगे वाले बयान का समर्थनी किया है, गर्वा मोहस्व में उन्होंने कहा कि 25 साल बाद हमारे आने वाली पीडी के लिए बहुत खत्रा है, उनकी माने तो देश की डेमोग तेजी से बदल रही है, और UPKCM योगी अधितनात ने सही कहा है कि बटोगे तो कटोगे, इसलिए आप सबसे भी निवेदर हैं कि गंभीरता के साथ विचाथ करें। और जिस प्रकार कुछ राजनितिक दल तुस्ति करण की नीती के कारण, देश में अशांती फेलाना है वाले लोगों को सरक्षन दे रहें, बहुत जरूरी है कि हम इसलिए सनातन धर्म के साथ चलें। योगी जी ने सही कहा है, पटोगे तो कटोगे। बालगार से खबर है जहां जिला चिकसाले का निरिक्षिन के दौरान गंदगी मिले पर प्रभारी मंत्री उदे प्रताफ सिंग ने सीमो को जमकर पटकारा, कहा कि ये पहली और आखरी दपा है, नहीं तो मुख्य मंत्री जी से बात करूँगा। अगली खबर खरगोन से है, जहां आवारा पश्यों का आतंक देखने को मिल रहा है। अवारा पश्यों के जुन्ड ने रौंदा है, बाइक सवार को टक्कर मारी है, CCTV में ये घटना रिकॉर्ड हो गई, बाइक सवार को चोट भी आई है, देखे किस तरह से ये भागते वे आ रहे हैं, सामने से मवेशी बाइक सवार गिर जाता है, और फिर उसके बाद एक मव पुन्यादव ने कन्या कन्याओ को चुन्री उड़ाई और उनकी आसीद उतारी, कन्या पूजन के दौरान मुखे मंत्री ने कन्याओ के साथ बातचीत भी की खंडवा में महा नौमी के मौके पर मंदिरों में भक्तों को ताता लगा हुआ है, माता के पंडालों में बड़ी संख्या में भक्त पहुंच रही है, वहीं शहर के माता चौक पर कोलकापा के कलाकारों ने 28 फीट की शांदार प्रतिमा बनाए, जिसको देखने के लिए भी बड़ी संख्या में भग पहुंच रही है, वही देखते हैं टॉप 20